नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने आउनलाइन संसान परिक्षा प्रसमें, मैं आलोग शुक्ला, एकपरपुना आप सभी का सभी का स्वागत करता हूँ IB, Security Assistant, MTS Executive, जो 5 नमबर से आपका form filling चलू होगा, लेकिन सबसे बड़ी बात ये है कि इसकी परिक्षा बहुत ही जल्दी होती है मैं आपको पिछला भी record दिखाऊंगा, हाला कि अगर हम Security Assistant की बात करें, तो ये paper इससे पूर में 2019 में हो चुका है, उससे पहले 2017 में हो चुका है लेकिन तब ये offline paper होता था, और पिछली बार 2021 से जब से IB ने ACIO का paper निकाला था, तब से ये TCS के हाथ में चला गया और online होता है और तब से इसमें समय बिलकुल नहीं देता, पिछली बार भी IB ACIO वाले बच्चे बहुत ज़्यादा परिशान हुए थे, इसलिए मैं नहीं चाहता हूँ कि आप लोग इस बार ऐसी परिशानी में आओ, बहुत ही आसान जॉब है, बहुत ही कम effort में इस जॉब को ले सकते हो पद भी 1671 है, बहुत अच्छे खासे पद हैं, तो कोई चिंता वाली बात नहीं है, आपके पास क्या होनी चाहिए, बहुत बहुत बेहतरीन रणनीत होनी चाहिए, पढ़ने के लिए बहुत अच्छा content होना चाहिए, बहुत यही बेहतरीन तरीके से आपके पास जो source है, उ coaching कौन सी हो, test series कौन सा लगाना चाहिए, self study करना चाहिए, या हमारा study plan कैसा होना चाहिए, और मैं सबसे बड़ी बात आपको यह बताऊंगा, कि ACIU का paper अगर कोई बच्चा दिया होगा, या नहीं दिया होगा, तो देखा होगा, या दोरू नहीं किया होगा, तो मैं बता र पूशने का तरीका था, वो कहीं न कहीं एक जो statement wise, quote wise जो था, वो question उसको क्या कर रहा था, time taking कर रहा था और आपको यह नहीं बोलना चाहिए, कि यह paper किवल एक घंटे का है, और एक घंटे में 100 question कवर करना है, हलाकि pattern के बारे में आप सभी लोग जानते होगे, नहीं जानते पूशता था, लेकिन 2021 से अब यहाँ पे जो GA का मतलब हो गया है, वो बच्चों static नहीं रह गया है, वो current affairs हो गया है, आप 2019 और पेपर में देऊ हो, तो current affairs को कोई कोशन ही नहीं था, लेकिन अगर आप 2021 के ACIU का paper देखोगे, मैं क्यों ACIU से compare कर रहा हूँ, उसका कारण यह है, कि संस्था एक ही ही है, दूसरी बात आपका IB ही दोनों paper करवा रही है, तीसरी बात यह तोनों का pattern बिल्कुल सेम है, जो tier 1 है, वो एकदम सेम है, दोनों ही परिक्षाओं में 3 tier के होते है, tier 1, tier 2, tier 3, tier 1 दोनों का सेम है, tier 2 में जहां पे AB ACIU में answer writing होता है, और besides writing होता है, वहीं पर यहां पर translation होता है, tier 3 में दोनों में क्या होता है, interview होता है, बस इतना सब फरके के वल बीच के portion का, और सब को सेम है, तो कहीं लगई इसमें English आपकी ज़्यादा अच्छी होनी चाहिए, और कैसे English आपको मजबूत करना है, उसकी भी जनकारी में आपको यहां पर सकते हैं, और 2021 के जनवरी में ही फॉर्म आया, लास्ट डेट नौ तारिक थी, मतलब आप देख सकते हो, दोस दिन उधर, बीच दिन का समय दिया जाएगा, और उसकी बाद देखा जाए, तो एडमिट कार्ड कब आ गया था, फरवरी में एडमिट कार्ड आ गया था, फरव जनवरी में, जनवरी में 2021 में आया है, अपरल में क्या हो गया, रिजल्ट हो गया है, सायद इतना जल्दी कोई नहीं करता है, या तो आप SSC करने जा रहा है, आपने देखा होगा कि चाहे वो GD हो, प्रिपोंट कर दिया, SSC CGL हो, या SSC IMTS हो, सब को वो पहले करा ले रहा ह इससे जादा आपको समय टियर वन में नहीं दिया जाएगा, हाँ, टियर वन और टियर टू में आपको थोड़ा सा 2-3 महिने का समय और मिलेगा, लेकिन यहाँ पर टियर टू में केवल ट्रांसलेशन है, तो उसके लिए आपको परिशान नहीं होना है, वो सब कुछ आपको कर दिया दा, और ऐसे इस बार फिर से कराएगा, क्योंकि कहीं न कहीं सासन का भी प्रभाव हो है, और फिर कहीं न कहीं आई भी रिट्मेंट जल्दी करना है, यह बात आप समझते वे चलना, तो समय हमारे पास केवल 4 महिने हैं, और इन 4 कटॉफ अगरा की भी मैं चर्चा क कोशन होते हैं, ऐसे ही आपका जो रीजनिंग होता है, यह भी 20 कोशन होता है, और फिर आपका जो हैं इंग्लिस हैं इंग्लिस भी आपका 20 कोशन होता है, इंग्लिस के बात दो सेक्शन होते हैं, एक आपका होता है जीए और एक आपका होता है जीए जनरल इस्टडीज और दोनों ही बीस होते हैं. अगर मैं 2017 की बात करूं और मैं किसी की बात करूं? जबकि 2021 में जो फ़र्वारी में IB ACIO का पेपर हुआ था उसमें जंदल अग्वेरनेस में 20 के 200 कोशन क्या पूंचे गए थे यहां पे 20 के 200 कोशन करेंट पूंचे गए थे इस बात का ध्यान देना और यह उतना ही एक्सपेक्टेड है कि फिर से यह क्या पूंचा जाएगा पर एडवांस पूशन की बात करूं तो जैसे आपका क्या हो गया एलजेब्रा हो गया ट्रेग्नामेट्री हो गया कौडिनेट हो गया इनसे पूशन पूंचा गया था और वहीं पर 2017 में यह मैं सेक्योर्टी एसिस्टेंट की पेपर की बात कर रहा हूं और अगर हम 2021 में ब इस बात को आप समझेगा अब पेपर का जो कोशन पूचेगा वह कैसा होगा तो 2000 अगर मैं 22 की बात करूं 2022 में जो आपका पेपर होने जा रहा है पेपर हाला कि 2022 में तो संभव नहीं हो पाएगा 2023 में परिक्षा 2022 की ही बोली जाएगी तो यह मैस में होगा इसमें आपको सा सारे ही चैप्टर कवर करने हैं वो चाहिए अरिथमेटिक का परसेंटेज हो पॉफिट लॉस हो सी आई हो एसाई हो चाहिए आपका टाइम एंड वर्क हो टाइम इस पर डिस्टेंस हो यह इन पार्ट को ले लिया जाए या फिर हम एलजब्डा के पार्ट को ले ले या हम कोर्दिक के Eigen के पार्ट को ले ले या हम स्टिक पार्ट को ले ले मैंश इंद पूंचेगा सबसे में के बीज से 20 चप्टर जाएगर बीस वार्ड़ीश जाए बिस एकRIS पूंचे का था एवरे लेकिन वह ऐसा नहीं कि एक ही पेपर में सब पूंचता है ती कीश होता है उ तोड़ा सा स साथ में लेकर चलता है क्योंकि उसके पास कॉशन वएयर स्वक्राइशन, इसमें बाकी सारे क्या सारसीHHHH इसमें आपका क्या हो गया सब्सक्राइब जाता है लिकिन भी दो गया संब्सक्राइब सर्गी पूछा जाता है English की बात करें तो English में filler का और फिर grammar में error का जो होता है बोल बाला ज्यादा होता है फिर अगर हम देखें तो synonym, synonym दो-दो questions कोंच जाते हैं दो-गोशन वन वर्ड substitution दो-गोशन एडम प्रेज्ट के पूछे जाएंगे दो तिन कोशन हो सकते हैं और भी जो आपका मैसलीने से वैसे कोशन पूचा जा सकता है यह इंग्लिस का है तो जो पेपर है वह आपका बैलन्स लेबल का है लेकिन अब बात आती है कि हम कैसे तैयारी करें कि हमारा सेलेक्षन हो जाया और हमे सो में 35 नंबर तो बहुत कम होता है मैं आपको बता दूँ इसका प्रॉसीजर क्या है उते हैं यह यह बात समझना और उसके बाद फिर यहां पर यहां पर यहां पर 10 गुना आ जाएंगे तो फॉर्दः जो इंटर्वियों में जाएंगे वहां पर कितना जाएंगे पांच ग सब्सक्राइब करें कि यहां से मैं कई सारे साक्ष्री नहीं किया था उसने क्या निकाला था कि यह बच्चे सेलेक्टेड है फिर भी एक जो अनुमान लोगों ने लगाया होगा कि पैस्ट गया है वहीं पर हम आइबी एस यू की बात करें जो 2021 में पेपर हुआ है उसकी बात एस कारण से मैं I.V.C.I.U को यहाँ पर जो हो है चएबी का धर इस बात को धियाल दिजेगा तो आउट ओफ 56 मतलब पचाटक हैतर परसेंट काफी जादा नंबर होते और जो मेरा अनुमान है वह है इस बार भी कम सेकल 36-80% के बीच में ही cut-off रहने वाली है क्योंकि competition इस बार ज़्यादा है तो मेनत भी आपको ज़्यादा करनी है यह मैं sure selection की बात कर रहा हूँ कि 36-80% अगर आपका प्रिलेंस वाज़ता है और कारण क्या है क्योंकि इसमें क्या होता है overall सारे marks जड़ते है जैसे tier 100 number का होता है फिर tier 2 जो होता है tier 2 50 number का होता है tier 2 में क्या होता है मैं आपको यहीं पर बोल देऊ tier 2 में आपका translation आएगा translation क्याएगा English से Hindi और Hindi से English और उसके क्या हैंगे उसके आपके 25 number होंगे ठीक उसके आपके 25 number होंगे यह tier 2 है और इसके बाद ही यहाँ पर यह 40 number का होगा यह 40 number का होगा और 10 number का आपका 10 number का जो होता है यहाँ पर translation के बाद में जो आपके अलने पर क्लिया होती है 10 number का होता है और उसके बाद 50 number का आपका क्या होगा 50 number का आपका interview होगा जो tier 3 होगा आप समझिएगा कि आपको हर पर उस पर करने अच्छा परफर्म करते हुए चलना है लेकिन कहीं में कहीं आप सबसब परफर्म कहां पर कर सकते हो इस वाले पॉर्शन में कर सकते हो यहां पर भी बच्चों को 25 से 30 के बीच में नंबर मिलते हैं ना किसी को बहुत ज्यादा ना किसी को बहुत कम मिलते हैं कहने का मतलब यह हो गया कि अगर आपको ओवर और फाइनल सेलेक्शन लेना है तो हर स्टेज पर अच्छा परफर्म करना होगा अभी हमारा फोकस क्या हो और उन है जो क्या पर पाने के लिए आपके पास कुछ चीजे होनी चाहिए क्या होनी चाहिए सब से पहली बात तो हो क्योंकि क्या होता है बहुत सारी जो पुब्लिकेशन होते हैं वह होता है क्या है पुरारा जो कंटेंट उसका केवल कवर चेंज किये और बदल कि आपको दे दिया बस हाँ यही है यही यह पढ़ लो और साथ उससे पहले नहीं कोई कि इसकी तैयारी करवाएं है नहीं कुछ करवाएं हैं और आपको व्योकुब बनाने के लिए कर देते हैं और हाला कि आप इतने छोटे बच्चे भी नहीं कि समझ नहीं पाओ कि हां क्या सही है क्या गलत है तो यहां पर आपको पहचानना है कि आपकी परस जो मेटेरियल है व वह वन श्टेटमेंट टूश्टमेंट ट्री श्टेटमेंट की बारे में था जैसे वाहां से पूश लेता है कि ओलंपिक 2020 कोई भी ऐसा वालो कोई गेम होगा 2020 में इसके बारे मिलिकिन में से कौन सा कथन सही है कुछ अब फॉलिंग इसके और इनकरेक्ट उसमें से तीन स्टेटमेंट रहेगा आपको उसमें इनकरेक्ट या कौन सा इनकरेक्ट है यह थोड़ा सा लेंदी लेके जाता है इसलिए करेंट पर ज्यादा ध्यान देना है हलागी इसमें आप 20 में 20 स्कोर कर सकते हो इस बात का ध्यान देना और करेंट के लिए हम सोल्स की बात करें तो करेंट क्लिक क्यूंकि आपको पास समय केवल 4 महीन है तो बहुत ज्यादा आप किसी यूट्यूब चैनल या उन पर रेलाई मत्रो आप किस पे सबसे ज्यादा आपको क्स करना हैrik किसी मेघीन का मैं नाम भी लिग दे रहा हूँ अगर कोई English medium वाले हो तो परचोकता दरप्रा वाली आती ही मैं उसकी बात करूंगा पकली वाली जो मन्तली वाली आती है वो किन्य मोटी वाली नहीं फिरत्युत्य पगदियु आप ले सकते हो तो उसका संचित के वहला आप बेखो और प्रण्दी मीडियम वाले हो वह घटना चक्र या घटना सार घटना चक्र की आती है मंतली या घटना सार की आती है इन गटना सार की आती है हाफ यल ली इन दोनों सोस पे आप करेंट अफेस अच्छे से पढ़ते जाओ बागी आपको यहां पर टीम परिक्षा प्रश डेली गंटे की क्लास होती है बस आपका मोदें सफिशेंट हो का डेली बिसिस प्रफ को मिलता रहता है तो मैं यह बोलना था कि आपके पास स्टेडी मेटीरिल बहुत अच्छा होना चाहिए टीम भी आपके लिए बहुत अच्छा बात बहतरी लिए लिके आ रही है जैसे सारा ए जो lection ठर्ली चाहिए वो मुझे आपको बताना है तो क्या होना चाहिए अपके पास स्टेड होना चाहिए जो साल चाहिए बहुत अच्छा होनी चाहिए दोस्री बात दोचीजा आती है आप सेलफ कर रहे हो और और कोचिंग घर आप आप सेल्फिस्टेडी कर दो तो आप जहले सी बात से अल्फिस्टेडी जादा कौन करता है या तो वह working person होता है या फिर कहीं selected होता है ये लोग ज्यादा दा या सेलेक्टेड होते हैं या फिर वह 3-4 ताफसे लगाता तैयारी कर रहे होते हैं मतलब आप ऐसा बहुत सकते हो कि वह बिगनल्स नहीं होते हैं वो कहीं न कहीं क्या होते हैं वो अपने आप उनकी तैयारी कि साथ साथ सबस्यादा प्राउप करतेों वह बहुत ज़्यादा जरूरी है और ज्टी यह ırap को अलब नहीं होते हैं के लिए कहीं कहीं कोचिंq बहुत ज्यादा हटा कर देती हैं होता क्या है मैं यह क्यों support करना हूँ coaching का क्योंकि जब हम नहीं नहीं तैयारी कर रहे हो तो आपको यह नहीं पता होता है कि आपको क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है और चार महिने में आपका maximum समय उलता है इस बाग को research करने में चला जाता है कि हम क्या पढ़ें और कहां से पढ़ें और कितना पढ़ें जबकि अगर मैं आपको बताऊं तो सवे जितने पार्ट मैंने आपको लिखें सबका अपना एक दाइरा है ठीक है मैस में वो कुछ भी पूछ सकता है कुछ भी मतलब वो एडवांस और अरिथमाटिक दोलों पूछ सकता है लेकिन आपकी किस्मत में आपका पेपर आएगा और क्यूंकि इसका फिक्ष्ट पैटर्न नहीं है कोई ना ही सिलेवर्स देता है इस कारण से हमें पढ़ना सब कुछ पढ़ता है लेकिन उसमें भी आम क्या पढ़ना है अब जैसे आप परसेंटर चर्ट उठा लो तो परसेंटर में तो तमाम ईतिकी प्र Всем है लेकिन हमें किस प्रकार का ही प्रशन है आप ऐसे समझन हो कि अगर सव कोशन है साट मिरेट में करना है तो बहुत कोशन बहुत लंदी नहीं होगा तो इसका मतलब समझ लेना कि जो पेपर आएगा वो क्या आएगा कॉंसेप्चुल आएगा और अगर नहीं आया कहीं ऐसा पेपर आप से पूस्ता है जो ज़्यादा टाइम टेकिंगे तो जहेजिवाते सबके नंबर कम होंगे फिर आप अकेले नहीं हो और यह क्योंकि एक प और अभी मैं बता दू पेपर कॉंसेप्चुल होगा और कम टायम टेकिंग होगा तो जब पेपर कॉंसेप्र क्यों कि बात करें या मैंजैं की बात करें हर चैप्टर से उपर-उपर कॉर्शन है डीप में नहीं जाता वो अपना लेवल नहीं बढ़ाता है वो मॉडलेट स रूप से करते चलना है चार महीने अगर आपके पास देखा जाए चार महीने मैं लेके चल रहा हूँ मतलब आपके पास 120 दिन है 120 दिन में अगर 6 गंटे एवरेज पढ़ोगे तो 720 गंटे मतलब आपके विए पर यहां पे बच्चों को जो स्टेट लवल के बच्चे हैं कि उनकी इंग्लिस थोड़ी से वीक होती है तो आप परिशान मतों ऑपको सर्वेस से बहुत बहुत बिद्वद तरीके से पढ़ाएंगे यह खुदी आइबी सेलेक्टेड हैं अपना अनुभवी आ आपको बताएंगे और यहां पर जितने भी टीचर आपको उता रहे हैं मैं आपको खुद पढ़ाऊंगा बैंक सेलेक्टेट आपका फिर देखा जाए तो यहां पर एससी सेलेक्टेट और भी इससे पहले मैं टीसेस पर जॉब करके आया हूं तो सारी चीजे मैस हो या फिर आपको आसी सर पढ़ाएंगे सहीं मैं में साथ आसी सर भी जौब ही करते थे तो दोनों ही आपको क्या होगा यहां पर बहुत बिद्वद बहुत अच्छा एक्स्पीरियंस मिलने वाला है इंग्लीज में खुद सर्वेसर आईबी सेलेक्टेट को मैं उतार रहा हूं और ज आपको पढ़ाएंगे कि सब कुछ आपको फेल हो जाएगा लगेगा इसके आगे अब कुछ पढ़ने की अवसक्ता नहीं है बाकी जीस में आपके मल्टिपल टीचर्स रहेंगे जैसे रमन सर हो गए उसमें अनुसर भी हो गए उसमें हो सकता एक दो पोसन में सम्भालों हो इस सरों के बाँ सारे टीचर जो है वो यहां पर आपको जीस में सवालेंगे बट जीस में आपको एक चीज बता दू कि जीस में आपको पढ़ना कैसे है अब एक चीज देखिएगा कि जब यहां पर जनल अवेर्नेस की बात करता है यह सब सबसे अरब वेट इस कौन ली ज जीस है जी यह मतलब क्या है जी यह मतलब है करेंट और करेंट के 20 कोशन डूएबल होते हैं अगर आपने लगातार चार महीने मेहनत कर लिया तो यह नंबर आपके पक्के हो जाएंगे और आपको मेहनत करना है कब से कब तक पढ़ना है तो इसको भी मैं बता दू आई भी जब भी फॉर्म निकालता है तो उसका सब कुछ प्री प्लांड होता है ऐसा नहीं है कि वह पहले नोटिफिकेशन निकाल देगा फिर वह एजनसी को धूड़ेगा फिर वह क्या करेगा फिर वह पेपर बनवाएगा ने उसका पेपर बन चुका है उसने एजनसी क्लियर कर अब उसको सारा ब्लूपिंट तयार है अब उसे क्यों एक्जिक्यूट करना है इसका मतलब यह कि अगर आपका पांच नॉमबर से फॉर्म फिलिंग चालो है तो नॉमबर दिसंबर छोड़के रहो सकता है आपका फरवरी में क्या हो जाए पेपर हो जाएगा तो इसका मतल जाना है और इसके लिए हिंदी मीडियम वाले जो घटना चक्र है घटना चक्र की जो आपकी वासिकान काती है यह आप रट डालो और रट डालो मतलब रटा होना चाहिए क्योंकि अगर आप यह नहीं कर पाऊगे तो यकिनना आप फॉर्म मत भरो अभी फॉर्म नहीं भरा जा रहे है तुफ कॉंपटीशन है हाला कि पद बहुत अच्छे हैं अगर आप तरीके से पढ़ ले तो उतना आसान भी है और बच्चा नहीं सेलेक्ट होता है तो यहीं पर नहीं सेलेक्ट होता है क्योंकि उसकी रणनीत खराब हो जाती है तो मैं यह कोशिस मैं यह अगर आप करेंट यहां पर मजबूत करोगे तो यहां पर इस्टेटिक वाला जो पार्ट है वो क्या करता है टीजीएस की मैं बात बता रहा हूं टीजीएस करेंट से रिलेटेड इस्टेटिक पूशता है और पिछले पेपर में भी देखा गया है साथ से आठ कोशिन इस् पूशता है बहुत डीप नहीं पूशेगा और पूशेगा भी तो किसी के बारे में आपका क्या पूशेगा एक इस्टेट्मेंट वाइस पूशेगा अगर तक थोड़ा वो भी दो ही तीन कोशन पूशेगा आपको मन चलो 12-13 कोशन जो जीएस का बसता है उसमें 6-7 कोशन बहुत ही जी होंगे 2-3 कोशन मॉडरे होंगे 2-3 कोशन हो सकता है इस्टेट्मेंट वाले हो जाए तो आप उन 2-3 कोशन वाले की चक्कर में आपके अंदर होता क्या है कि आप जो पेपर को एनलाइस करते हो तो जो कोशन कठी होता है उसकी पीछे पढ़ जाते हो उसे ढू मॉड्रेट लेबल के होंगे और ऐसे ही आपका करीबन मान के चलो कि यहां पर 15-15 कोशन क्या होंगे यह टफ होंगे तो आपको यह टफ वाले पोशन पर ध्यान नहीं देना है आपको किस पर ध्यान देना है आपको इजी और मॉड्रेट वाले पर ध्यान देना है क्योंकि अगर इसे जोड़ लोगे तो 85 से 90 कोशन आप आराम से डूएबल होते हैं और एक देसी थोड़ी भी अच्छी निगर 85 से 80 आपके बीच में सही हो जाते हैं तो आपके सेलेक्शन की चांसे बढ़ जाएगी क्योंकि आपके पास टीर 2 और टीर 3 भी सामने रखा हुआ यह बात आप पढ़ो इंडियन जोग्रॉफी में भी क्या पढ़ो केवल इंडियन जोग्रॉफी इंडियन जोग्रॉफी में भी क्या पढ़ो इंडियन जोग्रॉफी में आपको पढ़ना है नदिया पढ़ लो पहार परवत जो होता है और उसके बाद आप थोड़ा से इंडिया क अच्छे से cover कर लो तो आपको quality में एक भी number नहीं जाएगा history में क्योंकि ये बहुत वाष्ट है तो मैं अभी आपको सला नहीं दूँगा कि history में बहुत जगा समय है बरबात करिए उसके लिए मैं आपको टेबल दे दूँगा कि जो मुख्य मुख्य चीज़े होंगी वह टेबल आप अच्छे से पढ़ लो history में आपका एक number भी जाएगा नहीं बाकि आपको economics पढ़ने की जरुवत नहीं है और जो आपका static है वो current से ही cover हो जाएगा अन्य जो study होगा उसके लिए आपको मैं एक कुछ 87 पेश का PDF दूँगा वो आपके बड़ पढ़ लेना तो static में जो भी question पूछा जाएगा वो cover हो जाएगा कहने का मतलब अगार आप current अच्छे से कर लिए और जितना आपको पूछता या पर GS पूछता तभी है नंबर आपका 35 लापना पूस्कील हो जाता लेकिन क्यूंकि आपका current जाथा पूछ रहा है तो आप पैंटिस लाना आसान है और अगर आप 35 की बढ़त यहां पे ले लिए तो आप यह समझो कि next जो 60 इसमें से पहले लेकिया आगए है और आपको आप 40 से 45 कोशन यहाँ पर कवर करना है रिमेंनिंग में से तो आप मैंस मेंस में मैंस में आप मैंस और रिजनींग सबसे सब्सक्राइब क्राइब करने करो अगर आप 17 आप पर कर लेते हों तो आप मान के चलो कि 52-53 कोशन यहां पर पहुँच गए हो है ना अब आपके पास बसता है Maths और English इसमें बच्चे average होते हैं बहुत कोई Maths कमज़र होती है बहुत की English कमज़र होती है तो 20-20 यानि कि 40 नंबर यहां पर है आपको target यह करना है कि इस 40 में से अगर आप 20-25 कोशन भी कर लिए इस 40 में से अगर आप 20-25 कोशन भी कर लेते हो तो आपका सेलेक्शन की चांस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे अब 20-25 कोशन आप कैसे कवर कर लो आप यहां नंबर सिस्टम चाहे वह एडवांस ज़्यादा पूचेगा यह फिर चाहे अरिथमेटिक पूचेगा नंबर सिस्टम ज़रू पूचेगा जैसे LCMACF का टॉपिक सफर me पूचेगा एक कोशन मैंसरेशन का जरूर पूचेगा एक कोीशन मुआ जमेट्रिग पर उपर जरूर पूचेगा ऐसे ही देखा जाये तो अगर आप देखो तो वहां पर अरिथमेटिक पर ज्यादा ध्यान दो क्योंकि अगर aड़ ज़्याधा पूचेगा तो भी आरिफमेटिक के एक पूछेगा और एडवांस नहीं पूछेगा तो आप सेफ जोन में जाने के लिए आप कौन सा चेप्टर तैयार करो आप नंबर सिस्टम को ज्यादा अच्छे से पड़ो उसके बाद आप परसेंटेज अच्छे से पड़ो उसके बाद आप फिर पड़ो और टाइम स्पीड डिस्टेंस पड़ो और एवरेज पड़ो एवरेज की बात तदर में करूँ तो पता नहीं क्या था सेक्यर्टी एसिस्टेंट 2017 का पेपर देखो गए तो 20 में से कम से कम नहीं तो तेरा 11 से 13 कोशन के वाल एवरेज से ही पूछ लिया बाकी जो मतलब पूरी मैथ में कि वह दो चैप्टर पूंचा गया था 2019 में भी देखो गए तो फिर एवरेज अदम गाया भी हो गया थोड़ा बहुत कोशन पूंचा गया लेकिन 2021 आई वी एस यह वाला पेपर बैलेंस था तो इस करण से मैं बोल लो कि आप रिसेंट पर जाओ क्योंक कि आसान होता है और जमिट्री थोड़ी सी देख लो तो आपका मैस में जबीज में से आप दस कोशन बहुत आराम से कवर कर लोगी इस बात का धान देना इंग्लिस में आप क्या पढ़ लो इंग्लिस में आप वर सब्सिट्यूशन इडियम फ्रेजज यह कॉमन पूंसता ह सब्सिट्यूशन हो गया इडियम हो गया उसके बाद आप पीकी वारेस पर आज से ही प्रेक्टिस करो यहां पर कंप्रेंशन नहीं आता यहां पर प्रेक्टिस कर लोगे तो यह बहुत जल्दी आप डूएबल हो जाएगा बहुत आराम से इस पर दो तीन कोशन बल्क में सबसे बड़ी बात यह हो गई कि अब सारी चीजे जो हैं आपको बहुत ज़्यदा भटकना नहीं है आप अगर फ्रेशर हो तो बिल्कुल मत भटको अगर आप तैयारी कर रहे हो तो मैं आपको इतना सरा दूँगा कि अच्छे ज़्यदा साल करो और आपके पास फिर भी PDF नोट्स जो होने चाहिए चाहिए बागी सारी चीजे आपको मैं कोस में बताता है रहूंगा हां यह मैं जरूर बोलोगा कि जो फ्रेशर है वो बच्चे कोई से जरूर जूरे क्योंकि उसमें आपको यह किताबे पर दे दूँगा सारी आपको इस बात की गरेंटी हमें से लिता है कि मिनिममम सेलेक्षन और में सारी की बात करता है वो आपको इस बैच में हमेशा देखने को मिल और जो बच्चे पुरा रहे हैं वो तो खुद जानते हो खोग बताएंगे तो अभी इस सेशन को मैं यह एंड कर तो आप कमेंट बॉक्स पर कॉशन दे सकते हो हमसे डायेक्ट पूसकते हो नीचे जो नंबर चल ले उस पर कॉल कर सकते हो आपके सारी समस्याओं का समाधार लेके हम आपके सामने फिर से हाजिर होंगे फिर मिलेंगे बहुत-बहुत धन्यवाद